हाय एवरीवन, तो आज हम यार इस true Engineer की वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे मशीन लर्निंग का next topic which is called types of machine learning अपना चल रहा था। तो आज हम देखेंगे semi supervised learning क्या होता है, ठीक है। बहुत ही सिंपल वे में समझेंगे। इससे पहले हमने सुपरवाइज्ड एंड अनसुपरवाइज्ड समझ लिया था। अब उन दोनों का कॉम्बिनेशन, ठीक है, उन दोनों का कॉम्बिनेशन बोले तो भाई जैसे Supervised learning में क्या हो रहा था कि डेटा जो है अपना लेबल था, ठीक है, तो एक होगा लेबल डेटा और साथ ही साथ डेटा हो भी सकता है कि अनलेबल भी हो, मतलब Unsupervised learning की तरह भी हो, ठीक है। ट्रेनिंग होगी और ट्रेनिंग में दोनों टाइप के डेटास दिखेंगे, ठीक है, क्लियर है बात। एंड कई कई जगह पे इसका बहुत ज़्यादा आजकल यूज़ है। जैसे फॉर एग्जांपल यार आप लोग अपने फ़ोन में देखते होंगे, अगर आप लोग सभी लोग फ़ोन में देखते होंगे कि फ़ोटोज़ वगैरह होती हैं, एंड फ़ोटोज़ में क्या होता है कि आपकी फ़ोटो की जो भी आ, मतलब नॉर्मली आपका फेस से क्या होता है कि मान लो अगर आपका फेस है तो आपके पास फिफ्टीन या थर्टी फ़ोटोज़ हैं, तो उस सब का फ़ोटोज़ का क्या करना बना देता है, एक एल्बम टाइप का बना देता है, वो फेस डिटेक्ट करके बना देता है, ठीक है। पहले उसको पता करना पड़ता है कि ये फेस है किसका। अगर आप लोग बता देते हो कि हाँ ये मेरा फेस है, और वो उसी फेस का क्या बना देगा, पूरी एल्बम क्रिएट कर देगा। ऐसी ही अगर आपकी फैमिली में किसी और का फेस है, मान लो आपका आपकी मॉम का फेस है, तो मॉम के फेस से भी कितनी जितनी फ़ोटोज़ होंगी उस फ़ोन के अंदर, वो सारी फ़ोटोज़ का क्या कर देगा, एक एल्बम क्रिएट कर देगा। सो ये एग्जाम्पल है भाई semi supervised learning का, जिसके अंदर पहले जो डेटा है वो अनलेबल्ड डेटा है, बट एक बार आपने बता दिया कि ये मेरा फेस है, ये मेरी मॉम का फेस है, then उसके बाद वो खुद ब खुद उससे रिलेटेड जितनी भी फ़ोटोज़ होंगी है ना, उन फो, फोटोज़ के फेस से वो क्या कर लेगा, उन सभी का एक एल्बम क्रिएट करके रख देगा। तो ये बेस्ट एग्जाम्पल है भाई semi supervised learning का, समझ रहे हो बात। तो ये आज के टाइम पे आप गूगल का एआई वगैरह और बहुत सारी चीज़ें हैं, एल्बम्स वगैरह में भी आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें, ठीक है, सिंपल है। अब इसके बारे में पढ़ते हैं थोड़ा, एंड पढ़ने से पहले डायग्राम समझते हैं। तो डायग्राम में कुछ इस प्रकार है कि यहाँ पे जो डेटा है वो अपने पास दो तरीके का, एक है अनलेबल्ड डेटा और दूसरा डेटा अपने पास label data, and sometimes you can also say that it is a partial label data, ठीक है। सो दोनों टाइप के डेटाज हैं। अब इन दोनों डेटा से और साथ में इनपुट डेटा है, तो इसके बाद क्या होगा, जो मॉडल होगा मशीन लर्निंग का जो मॉडल है वो क्या कर देगा, प्रिडिक्ट करेगा कि कौन सा फ्रूट एप्पल है या नहीं, मतलब सेपरेशन भी कर सकता है और जो भी हमें आउटपुट चाहिए उस तरीके से आउटपुट हमें प्रेडिक्ट करके दे देगा। फॉर एग्जांपल हमें एप्पल फाइंड करना है इन सारे इनपुट डेटाज में से, तो फिर वो लास्ट में हमें एप्पल फाइंड करके दे देगा। तो this is the example of semi supervised learning, ठीक है, समझ गया। तो अब एक एक करके रीड करते हैं। तो semi supervised learning is a machine learning paradigm Where a model learns from both label data and the unlabelled data. तो मॉडल जो है वो दोनों से लर्न करेगा, क्योंकि पढ़ के इसके अंदर है, मशीन लर्निंग के अंदर है। क्या है ये भैया? टाइप है मशीन लर्निंग का, तीसरे नंबर का टाइप है। पहला अपन ने Supervised learning पढ़ लिया, दूसरा अनसुपरवाइज्ड पढ़ लिया, एंड द तीसरा टाइप है semi supervised, ठीक है। इन ट्रेडिशनल Supervised learning, जो नॉर्मल Supervised learning होती है उसमें जो मॉडल होता है वो ट्रेन करता है किससे, लेबल डेटा से ट्रेन होता है, ठीक है, समझ रहे हो। And where each input example is paired and its corresponding output level. However, obtaining label data can be expensive. Very, very, very important चीज़। अब डेटा का ले-, लेबलिंग होगी डेटा के अंदर तो इस एक्सपेंसिव होगा, एंड उसमें तुम बता रहे हो कि डेटा को पकड़ के, तो टाइम कंज्यूमिंग भी होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पे बहुत सारे फ्रूट्स हैं या कॉम्बिनेशन ऑफ फ्रूट्स हैं या मिक्सचर है सभी का, तो मैं उनको लेबलिंग कर रहा हूँ। तो मान लो एप्पल वगैरह के लिए एक छाटने के लिए मैंने एक पर्सन लगा लिया, मैंने कहा भाई इस बैग के अंदर जितने भी एप्पल हैं उनको तुम यार साइड कर लो। तो एक एप्पल के लिए बैग बना लिया छोटा, दूसरा मैंने बना लिया बैग एक ऑरेंज के लिए कि यार जितने भी होंगे ऑरेंज इस बैग के अंदर पुट करो, एंड तीसरा बना लिया बनाना के लिए। तो यहाँ पे ये टाइम कंज्यूमिंग भी हो गया, और क्या हो गया यहाँ पे आप देखोगे तो थोड़ा बहुत एक्सपेंसिव हो गया, क्योंकि मैंने तीन पर्सन हायर किए एंड तीनों का काम मैंने दे दिया, समझ रहे हो। सो ये क्या है, लेबल डेटा को पकड़ने के लिए हमें ये काम तो करना पड़ेगा, एंड ये थोड़ा एक्सपेंसिव एंड टाइम कंज्यूमिंग भी है, specially in domain where labelling require human expertise. मैंने बता दिया, अगर मैंने मान लो एक एप्पल रखने के लिए यहाँ पे एक पर्सन को रख लिया, ऐसे ही यहाँ पे दो पर्सन और रख लिए ऑरेंज और बनाना के लिए, तो अगर यहाँ पे ह्यूमन की रिक्वायरमेंट पड़ रही है तो वहाँ पे ये जो चीज़ होगी वो बहुत ज़्यादा क्या होगी, एक्सपेंसिव हो सकती है। सो दैट्स वाई यहाँ पे बात होती है semi supervised की। सिर्फ और सिर्फ लेबलिंग डेटा कहाँ होगा, Supervised learning में होगा। तो है तो बहुत अच्छी बात एंड मॉडल भी अच्छे से ट्रेन हो जाएगा, बट Supervised learning का एक दूसरा डिसएडवांटेज आप कह सकते हो कि यहाँ पे एक्सपेंसिव हो सकता है एंड टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे ह्यूमन एक्सपर्टीज़ की रिक्वायरमेंट हो पड़ सकती है, ठीक है, क्लियर है बात। So that's why unsupervised learning and semi supervised learning as compare to supervised learning से थोड़ा सा इफेक्टिव, मैं अगर कहूँगा तो कॉस्ट से तो है वो, ठीक है। तो ये सिनेरियो आप समझ गए। तो किसकी बात हो रही थी अभी तक, Supervised learning की, such as medical diagnosis and natural language processing which is called NLP, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये Supervised learning के बारे में यहाँ पे बता दिया। अब in semi supervised learning the model leverages both label and unlabelled data. अब यहाँ पे जो डेटा होंगे वो दोनों होंगे, ठीक है, during training to improve its performance. समझ गए भाई, ओके, समझ गए थे स्टार्टिंग में। The intuition behind semi-supervised learning is that the unlabeled data can provide additional information. Very, very, very important. जो unlabeled data होगा उसको additional information provide होंगी, ठीक है, about the underlying structure of the data distribution, which can help to improve the model generation, generalization and the ability. बात समझ में आ रही है? तो कुछ इस प्रकार से आप समझ गए।
मेरे ख्याल से सिंपल डेफिनेशन है, यहाँ पे दोनों बात बताई गई है कि Supervised learning में क्या हो रहा था एंड यहाँ पे एक्सपेंसिव कैसे ज़्यादा हो रहे थे एक्सपेंसेस, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे ह्यूमन एक्सपर्टीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। एग्जाम्पल दिया मैंने ये, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि टाइम कंज्यूमिंग भी है एंड कॉस्ट भी यहाँ पे ज़्यादा है। So that's why semi supervise learning में बेनिफिट ये हो जाता है कि यार यहाँ पे ह्यूमन एफर्ट तो लगते हैं बट वो एक बार ही, जैसे मैंने आपको बताया फेस डिटेक्शन में एक बार आपने उसको बता दिया कि ये मेरा फेस है, तो आपसे रिलेटेड जितनी भी फ़ोटो होंगी, मान लो पचास फ़ोटो है, तो फिर आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद ब खुद आपके फेस से रिलेट करके सारी एल्बम्स तैयार कर देगा खुद ब खुद, बस एक बार बतानी है, ठीक है। ऐसे यहाँ पे भी एक बार आपने डेटा को लेबलिंग कर दी कि ये तुम्हारी मॉम की फे, मतलब फेस है, तो मॉम से रिलेटेड मान लो हंड्रेड फोटोज़ हैं आपके फ़ोन के अंदर, तो हंड्रेड फोटोज़ का क्या कर देगा, ये एल्बम खुद ब खुद क्रिएट कर देगा फेस डिटेक्ट करके, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल हो गया सेमी सुपरवाइज। इसमें क्या हुआ, ह्यूमन एफर्ट तो लगे बट यार वो एक बार ही लगे, ठीक है, एक बार लगे एंड उससे रिलेटेड आपने इतने सारे रिजल्ट्स बिना दिक्कत के निकाल दिया, ठीक है। तो ये सिनेरियो बैठता है सेमी Supervised learning का, समझ गया। यहाँ पे दूसरी डेफिनेशन आप अगर देखोगे तो semi supervised learning is a type of machine learning algorithm that represent the intermediate ground between supervised and unsupervised learning. तो दोनों के बीच वाला जो काम है वो semi supervised learning. It uses the combination of labelled and unlabelled data set during the training period, ठीक है, समझ गया, सिंपल है। नेक्स्ट जो चीज़ है which is called, यहाँ पे बहुत सारी अप्रोचेस होती हैं, बस मैंने आपको यहाँ पे दो अप्रोचेस दिखाई हैं। एक पहली अप्रोच है भाई सेल्फ ट्रेनिंग अप्रोच, ठीक है, और दूसरी अप्रोच है को ट्रेनिंग अप्रोच। तो एक बार आप इनको रीड कर सकते हो, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, एक बार मैं आपको बता भी देता हूँ। चलो देखो, मेन बात यह है अप्रोचेस वगैरह सेमी Supervised learning का कोई ज़्यादा इतनी डिटेलिंग में नहीं पूछता है, अप्रोचेस बहुत तरीके की हो सकती है इसमें दुनिया भर की, बट जो मेन टारगेट है वो है टाइप्स ऑफ मशीन लर्निंग पढ़ने का, तो हमने उसके ऊपर डेप्थ में अंडरस्टैंडिंग ले ली है। तब भी एक बार रीड करके समझ लेते हैं कि क्या सिनेरियो बैठ रहा है सेल्फ ट्रेनिंग में एंड को ट्रेनिंग में। In self training the model is initially train on the label data, ठीक है। शुरू कहाँ से होगा, डेटा लेबलिंग से ट्रेन होगा, जहाँ पे डेटा को अपन ने लेबल्ड कर रखा है इनिशियली वहीं से। Then model क्या करेगा, प्रेडिक्ट कर लेगा अनलेबल्ड डेटा के बारे में, ठीक है। तो यही scenario. Then the model is use to make prediction on the unlabelled data. मैंने बता दिया शुरू कहाँ से होगा, इनिशियली ट्रेन होगा लेबल डेटा से, फिर खुद ब खुद प्रेडिक्ट करने लगेगा अनलेबल्ड डेटा के ऊपर भी। And the confident predictions are added to the label data sets. The model is retrained using the updated label data sets and this process is iterative until convergence. ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो ये बार बार यही प्रोसेस चलती रहेगी। So this is your self training. Next जो चीज़ है which is called co training approach. तो को ट्रेनिंग अप्रोच के अंदर क्या होगा, Co training is a semi supervised learning technique suitable for multi view data where each example is represented by multiple feature sets और व्यूज, ठीक है। In co training the model is train separately on each view using the label data. तो यहाँ पे क्या होगा, डेटा लेबल है, ठीक है, बट हर एक व्यू के ऊपर क्या होगा, कंप्लीटली ट्रेन होगी मॉडल, ठीक है, हर एक व्यू के ऊपर बात होगी। Then the model make prediction on the unlabelled data और फॉर ईच व्यू। तो वही है को ट्रेनिंग, समझ रहे हो। तो ये बात है, पहले होगा लेबल डेटा में ही ट्रेनिंग होगी, बट एक एक व्यू पकड़ा जाएगा उसका, ठीक है। Then फिर अनलेबल डेटा का व्यू पे वो प्रेडिक्शन करने लगेगा, ठीक है। And the most confident confident predictions are used to augment the label data sets for both views. The model is retrained using the augmented label data and this process is iterative. So ये प्रोसेस भी दोनों इटरेटिव मतलब दोनों लूप्स में ही काम करती रहेंगी। तो ये काम है भैया को ट्रेनिंग एंड सेल्फ ट्रेनिंग का। बात समझ में आ रही है क्या सिनेरियो बैठ रहा है। एंड मेरे ख्याल से semi supervised learning अब किसी को डाउट बच ही नहीं रहा होगा, हर एक चीज़ सीखी हमने। एंड आज के लिए इतने रखते हैं यार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।